तो आज की इस वीडियो में हम SQL in operator के बारे में पढ़ेंगे। SQL in operator जो हमें अलाउ करता है कि हम मल्टीपल वैल्यूज़ को स्पेसिफाई कर सकते हैं वेयर क्लॉज के अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ हमें ये इन ऑपरेटर अलाउ करता है और इन ऑपरेटर जो है वो एक शॉर्ट हैंड है मल्टीपल और कंडीशंस के लिए, ठीक है। तो इनका जो हमारे पास इन ऑपरेटर का जो सिंटैक्स होता है वो इस तरह होता है कि सेलेक्ट करो कॉलम का नाम फ्रॉम फिर टेबल का नाम वेयर कॉलम नेम इन और फिर उसके बाद हमें कुछ वैल्यूज़ देनी होती है, ठीक है। तो हम इसका एक बार एक एग्जांपल देख लेते हैं। हमारे पास ये कोई एक डेमो डेटाबेस दे रखा है, हम इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं कि यहाँ पर जैसा कि एग्जांपल में दे रखा है कि सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कस्टमर नाम की टेबल में से where country in Germany France UK, okay. तो ये क्या करेगा, ये क्वेरी क्या करेगी कि ये उन कस्टमर्स नाम के टेबल में से उन उन डेटा को फेच करेगी जो कि लोकेटेड हैं जर्मनी में, फ्रांस में और यूके में, ठीक है। उन कस्टमर्स को सिलेक्ट करेगा ये जो जर्मनी, फ्रांस और यूके में लोकेटेड है, ठीक है। तो ये इस क्वेरी का एग्जीक्यूशन इस तरह होगा। फिर उसके बाद हमारे पास आता है not in. Not in लिख दिया अगर हमने तो मतलब ये उनको सेलेक्ट करेगा जो कि लोकेटेड नहीं है जर्मनी, फ्रांस और यूके में, ठीक है। तो यही था बस इन ऑपरेटर के बारे में। आगे आने वाली वीडियोस में हम बाकी टॉपिक्स को भी कवर करेंगे, तो आप इस प्लेलिस्ट को स्टार्टिंग से लेके एंड तक ज़रूर फॉलो कीजिए।